नमस्कार, आज की खबर चैनल आप सबका स्वागत करता है। हम आपको बताने जा रहे हैं दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज कौन-कौन सी खबरें लेकर आए। हम आपको बताएंगे दोस्तों, आज की खबर चैनल में हम आपके लिए आज लेकर आए दोस्तों पांच बड़ी खबरें। हमारी आज की पहली बड़ी खबर है कि दोस्तों, पत्नी का मालिक नहीं है पति, ऐसा कहना है सुप्रीम कोर्ट का। हम आपको बताएंगे दोस्तों, व्यभिचार के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फैसला आया है। हम आपको बताएंगे व्यभिचार क्या होता है और इसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का क्या बड़ा फैसला आया है, इसके ऊपर हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है दोस्तों, पेटीएम और बैंक अकाउंट और मोबाइल फोन को यदि आपने अभी तक डी लिंक नहीं किया है तो दोस्तों आप डी लिंक किस प्रकार करोगे, क्योंकि दोस्तों हम आपको बताएं सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कह दिया है कि आपको दोस्तों जो मोबाइल वॉलेट है, बैंक अकाउंट है और मोबाइल फ़ोन है, यहाँ पर आपको आधार से लिंक नहीं करवाना है। यदि आपने आधार से लिंक करवा लिया है तो दोस्तों आप डी लिंक किस प्रकार कराओगे, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है कि दोस्तों आज देश भर में दवा की दुकानें बंद रहेगी। क्यों रहेगी दवा की दुकानें बंद, इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं की तिथि में बदलाव किया है। दोस्तों इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर रहेगी, 28 सितंबर को भारत में दोस्तों व्यापार बंद रहेगा। हाँ दोस्तों, हम आपको बताएंगे जो व्यापारी है दोस्तों 7 करोड़ हमारे देश के दोस्तों, उन्होंने आज भारत बंद की घोषणा करी है दोस्तों, और आज वह व्यापार बंद रखेंगे। दोस्तों इसके बारे में हम आपको पूरी जानकारी देंगे। शुरू करते हैं दोस्तों आज का हमारा Khabro Ka Silsila और पूरी खबर हम आपको बताते हैं। हमारी आज की पहली बड़ी खबर दोस्तों, पत्नी का मालिक नहीं है पति। दोस्तों यह कहना है सुप्रीम कोर्ट का। हाँ दोस्तों, जो हमारी शीर्ष अदालत है सुप्रीम कोर्ट, उसका यह साफ-साफ कहना है कि दोस्तों जो पत्नी होती है वह दोस्तों पति की गुलाम नहीं है। दोस्तों इस प्रकार का बयान सुप्रीम कोर्ट का आया है और दोस्तों यह बहुत बड़ा फैसला सुप्रीम कोर्ट ने दे दिया है। हम आपको बताएं दोस्तों, व्यभिचार अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया है दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने, और दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फैसला है। हम आपको बताएं, 5 सदस्यों की संविधान पीठ ने व्यभिचार को अपराध की श्रेणी से बाहर कर दिया है। अदालत ने 150 साल पुराने इस कानून को महिला अधिकारों के खिलाफ बताते हुए असंवैधानिक घोषित कर दिया है। कोर्ट ने कहा है कि पत्नी का मालिक नहीं है पति। दोस्तों हम आपको बताते हैं कि कोर्ट के अंदर कौन-कौन से बड़े अहम फैसले हुए हैं। हम आपको बताएं, प्रधान न्यायाधीश दीपक मिश्रा ने कहा है कि संविधान की खूबसूरती यही है कि उसमें मैं, मेरा और तुम सभी शामिल हैं। समानता संविधान की शासी मानदंड है। हम आपको बताएं दोस्तों और क्या कहा है सुप्रीम कोर्ट ने। सुप्रीम कोर्ट ने कहा दोस्तों, महिलाओं के साथ असमान व्यवहार करने वाला कोई भी प्रावधान संवैधानिक नहीं है। हम विवाह के खिलाफ अपराध के मामले में दंड का प्रावधान करने वाली भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ सत्तानवे और सीआरपीसी की धारा एक सौ अंठानवे को असंवैधानिक घोषित करते हैं। और दोस्तों यह कहना है सीजेआई और न्यायमूर्ति खानविलकर का। दोस्तों हम आपको बताएं, सीजेआई ने यह बात भी कही है कि अब यह कहने का समय आ गया है कि पति महिला का मालिक नहीं होता है। व्यभिचार तलाक का आधार तो हो सकता है, लेकिन दोस्तों दीवानी मामलों में इसका समाधान है। हम आपको बताएं दोस्तों, आखिरकार यदि आपको समझ में नहीं आया है तो हम आपको पूरी बात और संक्षेप में बताते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, पहले क्या होता था। पहले यह होता था दोस्तों, जो 150 साल पुराना यह कानून है, इस कानून के अंदर क्या होता था हम आपको बताएं, 150 साल पुरानी भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ सत्तानवे यह कहती थी दोस्तों, यदि किसी की पत्नी के साथ अगर उसके पति की सहमति के बिना यौन संबंध बनाए जाते हैं तो इसे व्यभिचार माना जाता है। दोस्तों हम आपको बताएं, इसमें सीआरपीसी की धारा एक सौ अंठानवे के तहत मुकदमा चलाया जाता है और दोस्तों इसमें अधिकतम पाँच साल की सजा होती है। हम आपको बताएं, पति की शिकायत पर मुकदमे दर्ज होते हैं और दोस्तों धारा की व्याख्या ऐसे की जाती है कि जैसे महिला अपने पति की संपत्ति हो। दोस्तों हम आपको बताएं विरोध क्यों हुआ है। दोस्तों याचिका में दलील यह दी गई है कि आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे और सीआरपीसी की धारा एक सौ अंठानवे के तहत व्यभिचार के मामले में सिर्फ पुरुष को ही सजा होती है, यह पुरुषों के साथ भेदभाव है। हम आपको बताएं और संविधान के अनुच्छेद चौदह, पंद्रह और इक्कीस का उल्लंघन है। जब शारीरिक संबंध आपसी सहमति से बना हो तो एक पक्ष को जिम्मेदारी से मुक्त रखना इंसाफ के नजरिए से ठीक नहीं है। दोस्तों इस कारण यह विरोध हुआ था। हम आपको बताएं अब क्या होगा। हम आपको बताएं अब कोर्ट ने आईपीसी की धारा चार सौ सत्तानवे और सीआरपीसी की धारा एक सौ अंठानवे को खत्म कर दिया है। दोस्तों इस कारण अब व्यभिचार के मामले में महिला और पुरुष दोनों को ही सजा नहीं होगी। हालांकि कोर्ट ने यह बात कही है कि दोस्तों जो संबंधित महिला है यदि उसका पति या परिवार वाले शिकायत करते हैं तो दोस्तों इसको तलाक का आधार माना जा सकता है। लेकिन दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कह दिया है कि दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने जो भारतीय दंड संहिता की धारा है चार सौ संतानवे और दोस्तों हम आपको बताएं सीआरपीसी की धारा एक सौ अंठानवे को खत्म कर दिया है। दोस्तों अब व्यभिचार के मामले में महिला और पुरुष दोनों को ही सजा नहीं मिलेगी। दोस्तों ये बहुत अच्छी खबर है महिला और पुरुष की समानता के लिए। हमारी आज की अगली बड़ी खबर है बैंक अकाउंट, मोबाइल फोन और दोस्तों वॉलेट। दोस्तों यदि आपने इनको डी लिंक नहीं किया है तो आप इनको डी लिंक कैसे करोगे, इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, कुछ महीनों पहले सरकार ने यह बात कही थी कि यदि आप बैंक अकाउंट को, वॉलेट को, मोबाइल फ़ोन को यदि आधार कार्ड से लिंक नहीं करोगे तो आपको कई सारी सुविधाएं नहीं मिलेगी। हो सकता है कि आपका बैंक अकाउंट बंद हो जाए, हो सकता है कि आपका मोबाइल फ़ोन की जो सिम है वह बंद हो जाए। दोस्तों जो बच्चे हैं उनको स्कूल में एडमिशन नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों अब सुप्रीम कोर्ट का बहुत बड़ा फैसला आ गया है। हम आपको बताएं दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने साफ-साफ कर दिया है कि दोस्तों कि जो आधार कार्ड है दोस्तों वह मान्य रहेगा, उसकी संवैधानिक वैधता है। लेकिन दोस्तों हम आपको बताएं, सुप्रीम कोर्ट ने यह बात भी कही है कि जो प्राइवेट संस्थान है वहां पर दोस्तों आधार कार्ड अनिवार्य नहीं है, ऐसा सुप्रीम कोर्ट का कहना है। तो दोस्तों कई लोगों ने सरकार की बात मानकर आधार कार्ड को बैंक अकाउंट, मोबाइल की सिम के अंदर और दोस्तों कई जगह उसको लिंक करवा दिया था। लेकिन दोस्तों अब आप इसको डी लिंक किस प्रकार करोगे इसके बारे में हम आपको बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, पहले यदि आपने पेटीएम के साथ इसको लिंक कर दिया है आधार कार्ड को, तो दोस्तों हम आपको बताएं कि आपको अब डी लिंक किस प्रकार करना है। हम आपको बताएं पहले आपको क्या करना है। पहले आपको जो पेटीएम का कस्टमर केयर है दोस्तों वहां पर आपको फ़ोन करना है। दोस्तों कस्टमर केयर के फ़ोन नंबर का जो लिंक है दोस्तों वह हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया, आप इस नंबर पर घुमाकर दोस्तों कस्टमर केयर को फ़ोन कर सकते हो। हम आपको बताएं दोस्तों उसके बाद क्या करना है, आपको कस्टमर केयर से कहना है कि दोस्तों आधार को डीलिंक करने का जो ईमेल है दोस्तों वह आपको भेज दिया जाए। दोस्तों इसके बाद वह आपसे आधार कार्ड की एक स्कैन कॉपी मांगेगा। दोस्तों आपको आधार कार्ड की स्कैन कॉपी दे देनी है पेटीएम कस्टमर केयर वालों को। दोस्तों उसके बाद बहत्तर घंटे के अंदर आपके पास एक ईमेल आएगा। दोस्तों उसमें लिखा होगा कि जो आपका आधार कार्ड है दोस्तों वह पेटीएम से डी लिंक कर दिया गया है। दोस्तों अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि यदि आपने आपके बैंक अकाउंट के अंदर भी आधार कार्ड को लिंक करवा दिया है तो दोस्तों वहां पर आप डी लिंक किस प्रकार करवाओगे। हम आपको बताएं दोस्तों आपको पहले क्या करना है। पहले आपको दोस्तों आपकी नज़दीकी ब्रांच में जाना है। वहां पर दोस्तों आपको एक डी लिंक का फार्म मिलेगा। दोस्तों इस डी लिंक के फार्म को आपको भरकर सबमिट करा देना है और दोस्तों 48 घंटे बाद आपका जो अकाउंट है दोस्तों बैंक अकाउंट वह आधार कार्ड से डी लिंक हो जाएगा। दोस्तों अब हम आपको बता रहे हैं कि आप अपने मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर के द्वारा किस प्रकार अपने मोबाइल की सिम के अंदर जो आपने आधार कार्ड दिया उसको डीलिंक करवाओगे। हम आपको बताएं दोस्तों अभी तक मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर कंपनियों ने आधार को लिंक करने का ऑप्शन नहीं दिया है दोस्तों। कुछ समय बाद मोबाइल कंपनियां भी दोस्तों आधार को डीलिंग करने का ऑप्शन दे देगी। तो दोस्तों थोड़ा इंतजार आप कर लीजिए, हो सकता है कि आने वाले समय में हम आपको इस बात की भी अपडेट जानकारी दे देंगे। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, आज देश भर में दवा की दुकानें बंद रहेगी। हाँ दोस्तों, हम आपको पूरी खबर विस्तार से बताने जा रहे हैं। आखिरकार दवा विक्रेताओं ने आज अपनी दुकानें बंद क्यों रखी है, क्या बड़ा कारण है, हम आपको बताएं दोस्तों। दवा विक्रेताओं ने ऑनलाइन दवा बिक्री को नियमित करने के केंद्र के कदम के खिलाफ शुक्रवार को दोस्तों एक दिन की राष्ट्रव्यापी हड़ताल की घोषणा करी है। दोस्तों हम आपको बताएं, All India Organisation of Chemist and Druggist A I O C D ने दोस्तों सरकार के फैसले का विरोध किया है और दोस्तों कहा है कि फार्मेसी से उनके धंधे पर बहुत बड़ा खतरा पैदा हो गया दोस्तों, और इससे दवाओं के दुरुपयोग का जो जोखिम है दोस्तों वह पैदा हो गया है। हम आपको बताएं दोस्तों, ए आई ओ सी डी के संगठन सचिव और रिटेल डिस्ट्रीब्यूटर केमिस्ट एसोसिएशन के अध्यक्ष संदीप नांगिया ने यह बात कही है कि ए आई ओ सी डी ने ज्ञापनों के माध्यम से प्रशासन और संबंधित विभाग को बार-बार यह अपील करी है कि इस मुद्दे को गंभीरता से लें, लेकिन दोस्तों सरकार ने ई फार्मेसी के जो मुद्दा है दोस्तों उसको गंभीरता से नहीं लिया है। और दोस्तों हम आपको बताएं, जो संदीप है दोस्तों उन्होंने ये बात भी कही है कि ऑनलाइन दवाओं की अवैध बिक्री के ढेरों मामले जग जाहिर हुए हैं। दोस्तों इसके बाद भी सरकार ऑनलाइन जो दवा बिक्री है दोस्तों उसको बंद नहीं कर रही है। दोस्तों हम आपको बताएं, दवा के दामों का विनियमन सरकार करती है। ऑनलाइन पोर्टल सत्तर फीसदी तक छूट देते हैं दोस्तों। दोस्तों जबकि जो थोक विक्रेता है दोस्तों वह दस फीसदी तक छूट देते हैं। दोस्तों इस कारण से जो ऑफलाइन दवा विक्रेता है दोस्तों वह ये मांग कर रहे हैं कि दोस्तों जो ऑनलाइन दवा की बिक्री बंद हो जाए। हाँ दोस्तों हम आपको बताएं, सरकार जो सत्तर फीसदी तक छूट देती है दोस्तों ऑनलाइन दवा की बिक्री के लिए, दोस्तों इससे दवा व्यापारियों को काफ़ी नुकसान होता है। दोस्तों इस नुकसान की भरपाई नहीं हो सकती है। और दोस्तों जब जो थोक विक्रेता है दोस्तों वह ऑफलाइन दवा बेचते हैं तो दोस्तों सिर्फ दस परसेंट की ही छूट मिलती है। दोस्तों इस प्रकार नुकसान होता है बहुत बड़ा। तो दोस्तों हम आपको बताएं सरकार आगे क्या कदम उठाएगी। दोस्तों सरकार तो यही कह रही है कि जो ऑनलाइन दवा की बिक्री है दोस्तों उसको वो जारी रखेगी, लेकिन दोस्तों आज दवा विक्रेताओं की हड़ताल है। देखना है दोस्तों आगे सरकार इस बारे में क्या बड़ा कदम उठाती है। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं की जो तिथि है दोस्तों उसमें बदलाव करने का एक नोटिफिकेशन जारी किया है। इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताते हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सीबीएसई ने दसवीं और बारहवीं की परीक्षाओं की तिथि में बदलाव का नोटिफिकेशन जारी किया है। दोस्तों, हम आपको बताएं बोर्ड परीक्षा की तिथि में जल्दी बदलाव होगा। हम आपको बताएं नोटिफिकेशन के अनुसार परीक्षा फरवरी के अंत में होगी। फरवरी के आखिरी सप्ताह में वोकेशनल विषयों की परीक्षा आयोजित की जाएगी, जबकि एकेडमिक विषयों की परीक्षा दोस्तों मार्च के पहले सप्ताह में आयोजित होगी। दोस्तों सीबीएसई जल्द ही पूरा टाइम टेबल जारी कर देगा। दोस्तों यह हमारी केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की खबर। हमारी आज की अगली बड़ी खबर दोस्तों 28 सितंबर को भारत व्यापार बंद है। हाँ दोस्तों, हम आपको इसके बारे में पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, आज व्यापारियों ने भारत बंद की घोषणा करी है। दोस्तों क्यों करी है दोस्तों भारत बंद की घोषणा, इसके बारे में हम आपको पूरी खबर बताने जा रहे हैं। हम आपको बताएं दोस्तों, वालमार्ट फ्लिपकार्ट डील को दोस्तों जो व्यापारी दोस्तों हमारे देश के दोस्तों, उन्होंने दोस्तों इस डील को अच्छा नहीं कहा है। दोस्तों उन्होंने कहा है कि यदि वालमार्ट और फ्लिपकार्ट की डील होती है दोस्तों, तो दोस्तों व्यापार को बहुत बड़ा नुकसान होगा। हम आपको बताएं दोस्तों, वालमार्ट फ्लिपकार्ट डील एवं रिटेल में एफडीआई के खिलाफ देश भर के लगभग सात करोड़ व्यापारी आज 28 सितंबर को भारत बंद की घोषणा करिए दोस्तों, और आज वह अपना रोजगार बंद रखेंगे। हम आपको बताएं दोस्तों, विरोध स्वरूप किसी भी प्रकार का आज कोई भी कारोबार नहीं होगा। भारत बंद का आह्वान Confederation of All India Traders CAIT ने किया है। हम आपको बताएं दोस्तों, केट के बिहार अध्यक्ष अशोक कुमार वर्मा और बिहार महामंत्री डॉक्टर रमेश गांधी ने यह बात कही है कि वालमार्ट फ्लिपकार्ट डील सरासर सरकार की एफडीआई की पॉलिसी का साफ-साफ उल्लंघन है। और उन्होंने यह बात भी कही है कि आने वाले समय में इसके सीधे तौर पर देश के छोटे व्यापारियों के पेट पर लात पड़ेगी। दोस्तों हम आपको बताएं, दूसरी ओर देश के जो रिटेल व्यापारी है दोस्तों, वह यह बात कह रहे हैं दोस्तों कि सरकार को जो वालमार्ट और फ्लिपकार्ट डील है दोस्तों उसको रद्द कर देना चाहिए। और दोस्तों व्यापारियों को यह बात भी कहना है कि जो रिटेल में एफडीआई है दोस्तों उसके खिलाफ भी देश भर में दोस्तों हम आपको बताएं व्यापारी आज हड़ताल कर रहे हैं। दोस्तों हम आपको बताएं 28 सितंबर को भारत व्यापार बंद के वालमार्ट फ्लिपकार्ट डील को रद्द करने एवं रिटेल व्यापार में विदेशी निवेश को अनुमति न दिए जाने की मांग को लेकर दोस्तों आज देश के सभी राज्य में बड़े पैमाने पर धरना प्रदर्शन होंगे। दोस्तों कलेक्टर को ज्ञापन दिए जाएंगे। दोस्तों हम आपको बताएं प्रधानमंत्री के नाम भी ज्ञापन दिया जाएगा। दोस्तों यह हमारी आज की तमाम खबरें। आप हमारा जो चैनल आज की खबर उसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।